नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube चैनल पर। तो हम लोग इस सेशन में बात करने वाले हैं बिहार के प्रमुख जनजातियों के बारे में। तो जनजातियों का ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखा जाए तो एक तरह से जो मानवीय रूप में हम लोग पहले आदिवासी के रूप में आते थे, तो जैसे जैसे विकसित होते गए तो हम लोग अपना अपना कार्यक्षेत्र और अपना अपना काम देख लिए अपने हिसाब से और अपने अपने निवास स्थान को देख लिए। लेकिन वहीं पे जो लोग पिछड़े रह गए वो जनजाति के रूप में हम लोग आज उस, उनको देखते हैं। और ये ज़्यादातर बिहार के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो बिहार पहले झारखंड एक ही था, बंगाल भी एक ही था। तो जब बिहार, आधुनिक बिहार की बात करते हैं तो उसमें से झारखंड जब अलग हो जाता है तो उसमें से जनजातियों की जो संख्या है वो बिहार झारखंड में ज़्यादातर चली जाती है और बिहार में कुछ एक ही बचती है। तो उसको हम लोग देखेंगे कि बिहार के परिप्रेक्ष्य में बीपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग इसमें देखेंगे कि इसमें कितने जनजातियां बिहार में होती हैं, इसको हम लोग देखेंगे, इनके निवास स्थान और इनके रहन सहन से संबंधित। तो आइए देखते हैं इसमें क्या कौन कौन से जनजातियां हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि आधुनिक बिहार में झारखंड बनने के बाद जनजातियों की संख्या बहुत कम हो गई, परंतु कुछ जनजातियां अभी भी है जो बिहार की समृद्ध सामाजिक संस्कृति को अपनी प्राचीन संस्कृति में से योगदान देती है। यानी एक तरह से देखा जाए तो जनजातियों के बारे में एक तरह से कहा जाए तो ये मूल रूप से प्राकृतिक चीज़ों से जुड़कर रहने वाले लोग हैं। यानी ये डायरेक्ट प्राकृतिक चीज़ों से उस पर निर्भर रहते हैं और उससे संबंधित जो भी चीज़ें मिलती हैं उससे अपना आजीविका चलाते हैं। तो आइए देखते हैं जनजातियाँ कितनी प्रकार की होती हैं। तो यहाँ पे बिहार में जितने जनजातियाँ हैं जो पाए जाते हैं उनको यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले मुंडा की बात करते हैं। मुंडा जनजाति, गोंड जनजाति, खोड़, उसके बाद गोराइत, बेड़िया, संथाल, kherwar, कोरा, कोरवा और चेरो। ये कुछ जनजातियां हैं जो बिहार में पाई जाते हैं। देखते हैं सबसे पहले मुंडा की बात करते हैं। तो मुंडा में हम लोग देखते हैं तो ये बक्सर और रोहतास ज़िले में पाए जाने वाले जनजाति हैं। ठीक है, ये बक्सर और रोहतास में लोग निवास करते हैं। इनकी भाषा मुंडारी है, किंतु अब यह सदानी भाषा भी बोलने लगे हैं। यानी इनकी भाषा सदानी एक भाषा होती है और ये उसके बाद से अब ये भाषा सदानी भाषा बोल बोलते हैं, लेकिन इनकी जो प्राकृतिक जो भाषा जो पहले से बोलते आ रहे हैं वो है मंडारी। उसके बाद देखते हैं ये भी स्थानांतरित कृषि पर निर्भर है, यानी ये एक जगह पे नहीं रह पाते हैं, अलग-अलग जगह पे जा कर के कृषि करते हैं, अपनी आजीविका चलाते हैं।
उसके बाद से सिंह बोगा को अपना सर्वोच्च देवता मानते हैं, जो कृषि से संबंधित है। ठीक है, जो कृषि से संबंधित है उन देवताओं को सिंह बोगा को अपना सर्वोच्च देवता मानते हैं। आगे बढ़ते हैं कि ये जनजातियाँ आर्थिक रूप से अत्यंत पिछड़ी हुई है, यानी अभी भी उतना ज़्यादा डेवलप नहीं कर पाए हैं। ठीक है, जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य की सुविधा अभी तक नहीं पहुंच पाई है। ठीक है, आगे देखते हैं। अब आवश्यकता इस बात की है कि इन्हें भी विकास के मुख्य धारा से जोड़कर जनजातीय संस्कृति को संरक्षण प्रदान किया जाए। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ये हमारे सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि ये भी मानव रूप में है, तो ये मूलतः ज़्यादातर पिछड़े हैं, तो इनको थोड़ा अपलिफ्ट किया जाए, यानी इनको थोड़ा उठाया जाए। आगे देखते हैं गोंड जनजाति। यह जनजाति छपरा, चंपारण और रोहतास जिले में पाई जाती हैं। प्रायः इनकी अपनी कोई बस्ती नहीं होती है, जो कि सामान्यतः अन्य जनजातियों में पाई जाती है। ये लोग गैर आदिवासियों के साथ रहते हैं। इनकी भाषा मुंडारी है, परंतु अब ये लोग भी ये लोग स्थानीय भाषा में ही वार्तालाप करते हैं। यानी ये भी एक तरह से देखा जाए तो छपरा, चंपारण और रोहतास ज़िले में निवास करते हैं और इनकी कोई बस्ती नहीं होती है। ठीक है, और जो गैर जो आदिवासी होते हैं उनके साथ रहते हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो ये भी पिछड़े मतलब जनजाति के तौर पे हम लोग देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, खोंड जनजाति। यह जनजाति शाहाबाद क्षेत्र में निवास करती है। इनकी भाषा स्थानीय मदानी है, परंतु ये अधिकतर भोजपुरी का ही प्रयोग करने लगे हैं। यानी आधुनिक बिहार के अभी भी की बात करें तो पहले क्या यूज करते थे भाषा, अभी क्या यूज कर रहे हैं, यानी प्राचीन को के साथ साथ हम लोग वर्तमान को भी जोड़कर इसमें हम लोग देख रहे हैं। आगे देखते हैं गोराइत। यह जनजाति गया और भोजपुर जिलों में निवास करने वाली यह जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट समूह की आ, समूह की है, यानी प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट जो परिवार है वहाँ उससे ये संबंधित है। इनके सामाजिक जीवन में परिवार को सबसे छोटी इकाई माना जाता है। ये एकल परिवार पद्धति को अपनाते हैं, यानी जो न्यूक्लियर फैमिली है उस तरह के उस तरह के सिद्धांत पे ये लोग चलने वाले लोग हैं। इनका विवाह स्वजातीय यानी अपने जाति में ही होता है, किंतु इनका गोत्र अलग अलग मतलब गोत्र जो होता है गोत्र अपने गोत्र में नहीं करते हैं, स्वजाति करते हैं, एक जाति में ही करते हैं, लेकिन गोत्र चेंज करके करते हैं। इनका मुख्य व्यवसाय कृषि एवं मजदूरी है। बेड़िया की बात करते हैं। यह जनजाति मुंगेर जिले में रहते हैं। इस जनजाति के लोग प्रायः बिखर कर रहने वाले लोग होते हैं, यानी एक जगह मतलब बिखर कर ए, एक ही क्षेत्र में एक ही साथ नहीं रहते हैं, अलग अलग क्षेत्रों में लोग रहते हैं।
ये सब, ये भी किसान और मजदूर का, मजदूर होते हैं तथा स्थानीय भाषा में ही वार्तालाप यहाँ पे ये लोग करते हैं। संथाल की बात करते हैं तो यह जनजाति भी संथाल परगना यानी झारखंड की मूल जनजाति है जो बिहार में पूर्णिया, भागलपुर, सहरसा आदि क्षेत्रों में निवास करती है। यानी संथाल जनजाति की बात करें तो ये जो संथाल परगना यानी जो झारखंड में है वहाँ पे निवास करती है। और बिहार की बात किया जाए तो बिहार में यहाँ पे पूर्णिया, भागलपुर और सहरसा ये सब आदि जिलों में भी और कुछ जिलों में निवास करते हैं। इन्हें भी प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड परिवार से संबंधित माना जाता है। इनकी भाषा संथाली है जो ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार की होती है। इसके अतिरिक्त ये लोग बंगाली और हिंदी का भी प्रयोग करते हैं। यानी अपने रीजनल जो लैंग्वेज है उसको तो करते ही हैं, उसके बाद से ये लोग बंगाली और हिंदी को भी अपना लिए हैं। ठीक है, तो निश्चित तौर पे देखा जा सकता है कि ये लोग जो बंगाल से सटे हैं तो इसलिए वहाँ का भी थोड़ा प्रभाव यहाँ पे देखने को मिलता है। सिंह बोंगा इनके पूज्य देवता है, तो सिंह बोंगा इनके भी जो देवता है संथाल के, और मुंडा का भी हम लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो मुंडा और संथाल के जो देवता है वो सिंह बोंगा है। kherwar की बात करते हैं। यह जनजाति मुख्य रूप से झारखंड में निवास करती है, किंतु बिहार में रोहतासगढ़ क्षेत्र में भी पाए जाते हैं। kherwar ये झारखंड का मूल रूप से जनजाति है, लेकिन बिहार में ये रोहतासगढ़ में के क्षेत्र में पाए जाते हैं। यानी एक तरह से देखा जाए तो झारखंड में बहुत सारे जनजाति बंटवारा के बाद चले गए, ठीक है, और बिहार में कुछ एक ही हैं जिनको हम लोग स्टडी कर रहे हैं। इनकी परंपरा में खैर घासों की पूजा करने का विधान है, इसी कारण इनका नाम kherwar पड़ा। यानी ये लोग जो इनकी जो परंपरा है, खैर एक घास होती है जिसको ये लोग पूजा करते हैं, इसी वजह से इनका नाम kherwar पड़ा। इस जनजाति के लोगों की भाषा मुंगरी है, किंतु अब ये लोग बिहार की स्थानीय भाषा यानी भोजपुरी का भी प्रयोग करने लगे हैं। कोरा की बात करते हैं। ये जनजाति बिहार के जमुई, कटिहार, मुंगेर और मुंगेर और जिलों के कई हिस्सों में निवास करती हैं। इनकी भाषा मुंडारी है। यह लोग सदानी और हिंदी भाषा भी बोलने बोलते हैं। इस जनजाति के लोग एकांत निवास के लिए पहाड़ और मैदान में अपना घर बना लेते हैं। यानी ये लोग जो कोरा जनजाति है, ये लोग पहाड़ों पे भी रहते हैं और मैदानी भागों में जहाँ पे इनको सुलभ लगती है अपने अनुसार वहाँ पे अपना निवास स्थान बना लेते हैं। उसके बाद से इनका सामान्य व्यवस्था कृषि है, किंतु किंतु ये लोग वन उत्पाद और मजदूरी पर अधिक आश्रित रहते हैं। वन उत्पाद यानी प्राकृतिक चीज़ों यानी डायरेक्ट वन जंगल वगैरह में रहते हैं तो वहाँ से जो चीज़ें मिलती है अब उससे अपनी आजीविका चलाते हैं।
नेक्स्ट कोरबा। यह जनजाति अब भारत में कम रह गई है। बिहार में इस अनुसूचित जनजाति के लोग रोहतास, पूर्णिया, मुंगेर, कटिहार जिले में निवास करती है। यानी कोरवा जनजाति है, अब ये धीरे धीरे कम होती जा रही हैं, ठीक है। और ये कहाँ कहाँ निवास करती हैं बिहार में? तो ये बिहार में रोहतास, पूर्णिया, मुंगेर और कटिहार जिले में निवास करती है, यानी पूर्वी क्षेत्रों में देखा जाए बिहार के। इसकी सामाजिक व्यवस्था में एकल परिवार या न्यूक्लियर फैमिली और स्वजाति विवाह की परंपरा है, यानी एक ही पर, एक ही जाति में ये लोग शादी करते हैं। ये लोग अस्थायी और स्थानांतरित कृषि तथा शिकार से आजीविका चलाते हैं, यानी ये लोग अस्थायी हैं, अस्थायी रूप से ये लोग नहीं रहते हैं, स्थानांतरित स्थानांतरित होते रहते हैं। उसके बाद से ये लोग शिकार करके आजीविका चलाते हैं। तो शिकार करके आजीविका चलाने का मतलब ये हुआ कि जैसे जानवरों के जो खाल होते हैं उनको बाज़ारों में बेच करके उससे जो पैसा मिलता है, चमड़े वगैरह बेच करके उससे जो पैसा मिलता है उससे अपनी आजीविका को चलाते हैं। नेक्स्ट वन चेरो। तो चेरो यहाँ पे ज़्यादा स्पेस नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे देख सकते हैं चेरो। यह जनजाति मुख्य रूप से झारखंड के पलामू में निवास करती है, यानी पलामू जिला है वहाँ पे निवास करती है झारखंड में। किंतु कुछ लोग बिहार के गया, रोहतास, भोजपुर और मुंगेर जिलों में भी पाए जाते हैं। अड़ियल, निर्भीक, स्वतंत्रता प्रेमी जो चेर स्वयं को क्या करते हैं, क्षत्रिय और चौहान वंशीय राजपूत मानते हैं। यानी ये लोग जो चेर हैं ये अपने आप को चौहान वंशीय और, और एक तरह से क्षत्रिय मानते हैं। कुछ लोग तो अपने उपनाम में चंद्रवंशी भी लिखने लगे हैं। इनकी धार्मिक प्रवृत्ति हिंदुओं से भी सी प्रवाह प्रभावित है, यानी इनकी जो धार्मिक प्रवृत्ति है वो हिंदुओं से क्या है, प्रभावित है। तो इसमें चेरो जो चेर है वो भी क्लियर हो गया। यानी इसमें हम लोग मुंडा, गोंड, खोड़, गुराइत, बेड़िया, संथाल, kherwar, कोरा, कोरवा और चेरो को ये सभी जनजाति हैं जो मुख्य रूप से बिहार के जनजाति हैं, इसको हम लोग ने देख लिया। ठीक है, I hope कि ये सभी सम, ये सब बात समझ में आए होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय बिहार।